हलो फ्रेंड्स आइम बाविशा वेल्कम तो बाई कीचन आच्छो हम बड़ा ने जा रहे हैं वह चैनीज प्राटर है इसका नाम है होटे कोर्णी इसके लिए हमें क्या क्या चाहिए वह देखते हैं सबसे पहले इसके लिए चाहिए स्वीट कॉर्ण, जिंजर, गालिक, ग्रीन चिली, ओनियन, सेजवन सॉस, टॉमेटो सॉस, वाइट पैपर सॉस जो हमें वह ब्लेक मरी का पाउडर मता है आज हम इसमें वाइट पैपर पाउडर यूस करेंगे वाइट, और शुगर, सॉल्ट, तौन, अभी हम बनाना सुरू करते हैं अभी हम गैस करते हैं सबसे पहले गैस करके हमेंगे और ब्लाव डाल दिया है वह दो फूसको अच्छे से गरम होने देना है वह गरम हो जाएए बास में अभी इसमें यह जो स्ट्वीट कॉन है मैंने तक्रिबन 200 ग्राइम फ्यश्कों भी हें इसको हम प्षोटे करेंगे यह पर हो ने से वह क्ृस्टी हो जाता है वह क्रिस्टी हो जाता है अब जह अब हम उचमे आज्टीनोमोटो यूजह नगे वह बना रहे हैं जाता है अजिनों होतो वैसे इतना कभी यूज़ करें ज्यादा अच्छा होता है इसके इसा 2 मिरिप अच्छे से सौत्रे करके रिष्टी बनाना है यह सौत्रे होने आ गया है अभी यह हमारे कॉन अच्छे से सौत्रे हो गए तो अभी यह उसको अलग से बॉल में निकाल देंगे अभी हमने इसको यह बॉल में निकाल रहे है अभी हमें दूसरी प्राइपन लेके अभी हमारे प्राइपन में हमने ओल डाल दिया है अभी यह होई गरम होने आया है अभी हम इसमें इस चौत गालिक डालेंगे और उसको सौते करेंगे अभी हमें ग्रीन चिली भी डालना जाएँ इसमें मैंने ग्रीन चिली एक खीश्पून ही लिया है अगर आपको जयजा स्पैसी चाहिए और जयजा डाल सकते है अभी हम ओनियन डालेंगे ओनियन को भी ओड़ा सकते करेंगे बाद में हम इसमें डालेंगे सेजवन सोस यह सेजवन सोस आप गरपे भी बना सकते हैं और बाजर में अच्पक रेड़ी भी बीईता है इसमें हम डालेंगे टॉमेटो केच्प अभी उसमें वाइट मरी पावडर डालेंगे इसमें वाइट मरी पावडर डालेंगे अब बहुत सार स्पैसिस हो गए तभी उसमें थोड इसी सुगर डालेंगे यह सुगर डालने के बाद अभी इसमें थोड इसी स्प्रीम ओन्यन डालेंगे अभी फोड़ा साल्ट इसमें फोड़ा कम डालेंगे क्योंकि स्प्रीट कॉन जब मैंने बॉल किया तब उसमें स्प्रीट कॉन फोड़ा डाला हुए ही था अभी यह सब जालेंगे बाद में गलास में जो पीट कॉन आगे रोज किया इसको मिक्स कर लेगे यह बढ़ी ऐसा स्टाचर है तो आप कभी भी जब कर चैनीज मेनू हो तो उसमें आप इस टार्टर सव कर सकते हैं उसके साथ आप कोई भी शूप सव कर सकते हैं पर होटन सवर ज़्या इस्टा रगता है यह अब हमारा होटन कोमी रेडी हो गया अभी हम उसको साव करेंगे, साव करने के लिए, सबसे पहले ये प्लेट लेते है, प्लेट में हम, यप, रेडी, डिस डाल देंगे इसमे, कितना बढ़िया लग रहा है न, और तेश में भी बहुत ही बढ़िया है, आप इसको जरूर ट्राइ करना अपने अधर पे, ट्राइ करके उसका फिट्बेक भी देना कि आपको केसा लगा, ये हमारी प्लेट रेडी होगी, अभी हम उसको डेकोरेट करेंगे, डेकोरेट करने के लिए हम देखों, चारो तरफ ऐसे, टमाटर की स्लाइस मैंने, कटके रेडी की हुई है, ये हमारी प्लेट रेडी होगे, अभी हम उसको थोड़ा साधनिया से गार्निस करेंगे, और ये हमारी प्लेट अभी फ्रेड्स रेडी होगे, प्लीज, अगर आपको अच्छी लगे, तो मेरी चैनल पे सब्स्प्राइब जरूर करना, और लाइक करने का बुलिये गावर, Thank you friends, thanks!